प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पाठ 26 अर्थालंकार इस पर चर्चा और परिचर्चा करेंगे। प्रस्तुत पाठ का नाम अर्थालंकार है, अर्थात जिस अलंकार में अर्थ का महत्व है, अर्थ को आधार बनाकर जिसका चर्चा की गई है, वो अर्थालंकार हैं। पूर्व की कक्षा में हम लोग अलंकारों के विषय में चर्चा कर चुके हैं कि अलंकार किसे कहते हैं, अलंकार के भेद कितने हैं। प्रस्तुत पाठ में हम अलंकारों के अंतर्गत अर्थालंकार पर चर्चा और परिचर्चा करेंगे। अब अर्थालंकार कहते किसको हैं? तो जो अलंकार अर्थ के आश्रित होते हैं वे अर्थालंकार कहलाते हैं। जो शब्द परिवृत्त सहत्वम, अर्थात जो शब्द के परिवर्तन को सहन करते हैं, उसके स्थान पर पर्यायवाचक शब्दों के प्रयोग को स्वीकार कर लेते हैं, वे अर्थालंकार कहलाते हैं। अर्थालंकार तब तक गलत नहीं हो सकता जब तक उसका अर्थ में परिवर्तन नहीं हो सकता। अगर अर्थालंकारों में अर्थ में परिवर्तन हो गया तो वो अर्थालंकार नहीं होगा। तो जब तक अर्थ परिवर्तन नहीं होता है तब तक अर्थालंकार की सत्ता रहती है। उपमा रूपक आदि अर्थालंकार होते हैं। अब अर्थालंकार हम लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं तो एक शब्द आया है शब्द परिवृत्ति सहत्वम। शब्दालंकारों के लिए भी है शब्द परिवृत्ति सहत्वम कि जो शब्दालंकारों में शब्दालंकार वह अलंकार है जो शब्द के परिवर्तन को सहन नहीं कर सकता है, अर्थात उसमें जो शब्दों का प्रयोग किया गया है वही शब्द रहने आवश्यक होते हैं। लेकिन अर्थालंकार में इसकी बाध्यता नहीं होती है। अर्थालंकार का जो लक्षण है कि जो शब्द के परिवृत्ति को सहन कर ले, अर्थात जो शब्द परिवर्तन को सहन कर सकता है, अर्थात किसी शब्द के स्थान पर उसके पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है, उसके स्थान पर हम पर्यायवाचक शब्दों का प्रयोग कर लेते हैं, तो शब्द परिवृत्ति सहत्वम ये अर्थालंकार का लक्षण है। और अर्थालंकार तब तक बाधित नहीं होता है जब तक हम उसके अर्थ में परिवर्तन नहीं करते हैं। यदि हम उसके अर्थ में परिवर्तन नहीं करेंगे तो अर्थालंकार की सत्ता बनी रहती है। अनुप्रास, यमक आदि जो अलंकार है ये शब्दालंकार आदि होते हैं, क्योंकि शब्दालंकारों में शब्द का महत्व होता है। और उपमा, रूपक, ये उत्प्रेक्षा, ये सब जो अलंकार हैं ये अर्थालंकार होते हैं जिसमें अर्थ का महत्व होता है।
जो अर्थ आश्रित होते हैं। आगे हम अन्य अलंकारों के संदर्भ में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम अर्थालंकारों में उपमा अलंकार का प्रयोग करते हैं। उपमा अलंकार का लक्षण है साम्यम वाच्यम वैधर्म्यम वाक्यैक्य उपमाद्वयो। अर्थात जब एक वाक्य में उपमान और उपमेय के विरुद्ध धर्मों के कथन से रहित इव आदि शब्दों से प्रतिपादित गुण विषयक तथा क्रिया विषयक समानता उपमा नामक अलंकार होता है। अगर हम इसको सामान्य अर्थों में बोले तो जहाँ उपमेय में उपमान की समानता बतलाई जाए, सादृश्यता बतलाई जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। और यह किसमें होता है? एक ही वाक्य में होते हैं। इसलिए लक्षण में लिखा गया है वाक्यैक्य उपमाद्वयो। उपमा के जो दोनों उपमान और उपमेय है, एक ही वाक्य में जब उपमान और उपमेय दोनों विरुद्ध धर्मों के कथन से रहित इव आदि शब्दों से उपमा का जो प्राण होता है, उपमा का जो पहचानने का तरीका होता है, वह इव है। इव आदि जो है वो सादृश्यता के अर्थ में प्रयुक्त होते हैं। तो कह रहे हैं जब उपमेय में उपमान की सादृश्यता को बतलाई जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। इस उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं। उपमेय में उपमान की जब सादृश्यता को बतलाई जाती है, वहाँ उपमा अलंकार होता है। उस उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं। उपमान, उपमेय, साधारण धर्म और वाचक शब्द, ये चार अंग हैं। उपमान किसे कहते हैं? जिसकी हम उपमा देते हैं उसको उपमान कहते हैं। और उपमेय किसे कहते हैं? जिसके लिए उपमेय, जिसके लिए हम उपमा देते हैं, जिसके लिए हम उदाहरण के रूप में प्रयोग करते हैं। तो उपमान जो होता है वह एक तरीके से उपमेय से अधिक गुण वाला होता है। हमेशा उपमान श्रेष्ठ होता है क्योंकि वह तुलना की जा रही है किससे? उपमेय से, यथार्थ वस्तु से। तो उपमान का जो अर्थ है कि जिसके लिए हम विशेषण दे रहे हैं वह उपमान है, और उपमेय क्या है? जिसके लिए हम यह विशेषण दे रहे हैं वह उपमेय होता है। जैसे हम कहें उसका मुख चंद्रमा के समान है, तो यहाँ मुख जो है वह उपमेय है क्योंकि उसकी हम तुलना की रह-, कर रहे हैं, और चंद्रमा क्या है? उपमान है। हम मुख की तुलना किससे कर रहे हैं? चंद्रमा से, अपने से श्रेष्ठ से कर रहे हैं। इसलिए यह उपमान और उपमेय का सामान्य परिचय है।
तीसरा है साधारण धर्म। साधारण धर्म से तात्पर्य है जिन गुणों से हम उसकी तुलना कर रहे हैं, सुंदरता से, उसके वीरता से, उसके पुरुषार्थ से, कोई भी विषय हो सकता है। तो साधारण धर्म से तात्पर्य है उस उस साधारण धर्म के लिए जो प्रयुक्त शब्द की आपके अलंकार में प्रयोग किया जाता है। तो उपमा अलंकार के जो प्रमुख अंग हैं, उपमान हो गया, उपमेय हो गया। साधारण धर्म के अंतर्गत जो जो उपमावाचक शब्द का हम प्रयोग करेंगे और वाचक शब्द जो है वह इव आदि जो शब्द है वह उपमावाचक शब्द है। इव का प्रयोग उत्प्रेक्षा अलंकार में भी होता है और उपमा अलंकार में भी होता है। लेकिन यहाँ यह ध्यान देने वाली बात है कि उपमा में इव का जो प्रयोग होता है वह संज्ञा के साथ होता है और उत्प्रेक्षा में जो इव शब्द का प्रयोग होता है वह क्रिया के साथ होता है। तो यह उपमा अलंकार के चारों भेदों का सामान्य परिचय है। अब उपमा अलंकार के उदाहरण को देखते हैं। उदाहरण है कमलमिव मुखम। पूर्व में भी यही उदाहरण बताया गया कि उसका मुख चंद्रमा के समान है या उसका मुख कमलम इव मुखम कमलमिव मुखम। उसका मुख किसके समान है? कमल के समान है। मुख की सादृश्यता कमल से दिखलाई गई है, बतलाई गई है कि उसका मुख और कमल का मुख एक समान है। तो प्रस्तुत उदाहरण में मुख जो है वह उपमेय है। उपमेय जो होता है वह गुण में उपमान से कम होता है। तो प्रस्तुत उदाहरण में मुख क्या है? उपमेय है। मुख कितना भी सुंदर हो जाए वह कमल के समान कोमलता, कमल के समान सुंदरता को प्राप्त नहीं हो सकता है। इसलिए यहाँ मुख को उपमेय, कमल, मुख की तुलना किससे की गई है? कमल से की गई। कमल श्रेष्ठ है तो कमल को उपमान माना गया है। तो मुख उपमेय, कमल उपमान तथा इव जो है वह क्या है? सादृश्यवाचक शब्द है। यहाँ पर सौंदर्य रूप जो साधारण धर्म है वह वाच्य नहीं है, अर्थात साधारण धर्म जो है उपमान, उपमेय, साधारण धर्म और वाचक शब्द। प्रस्तुत उदाहरण में तीन का प्रयोग किया गया है। उपमेय का भी यहाँ प्रयोग है मुख के रूप में, उपमान के रूप में कमल का प्रयोग है और वाचक शब्द के रूप में इव का प्रयोग है। यहाँ साधारण धर्म का प्रयोग नहीं हुआ है। तो यह उपमा अलंकार का सबसे सुंदर उदाहरण है कि उसका मुख कमल के समान है। या लोक जीवन में भी हम देखते हैं जब हम किसी से किसी की समानता को बतलाते हैं कि वह शेर के समान बहादुर है, तो यहाँ जब हम सादृश्यता की प्रतीति कराते हैं, सादृश्यता की बात करते हैं, वहाँ उपमा अलंकार होता है।
इस उपमा अलंकार के दो भेद होते हैं, पूर्णोपमा अलंकार और लुप्तोपमा अलंकार। पूर्णोपमा का लक्षण है सा पूर्णा यदि सामान्य धर्म औपम्य वाचि च उपमेयम चोपमानम भवेद्वाच्यम। अर्थात जिस उपमा अलंकार में उपमान, उपमेय, साधारण धर्म एवं वाचक शब्द चारों अंग हो, वहां पूर्णोपमा अलंकार होता है। अर्थात पूर्व के जो उपमा के चार अंग बतलाए गए हैं, जिस उपमा अलंकार में ये चारों अंग उपस्थित होते हैं, अर्थात जहां उपमेय भी हो, उपमान भी हो, साधारण धर्म का भी प्रयोग किया गया हो और उपमावाचक शब्द का भी प्रयोग किया गया हो, वह अलंकार पूर्णोपमा अलंकार होता है। अर्थात वह अलंकार पूर्ण होता है। अगर एक भी अंग नहीं रहेगा तो वह पूर्णोपमा नहीं होगा। यह पूर्णोपमा का सामान्य लक्षण है। आगे हम पूर्णोपमा अलंकार के उदाहरण को देखेंगे। कमल इव मुखम मनोज्ञम, यह पूर्णोपमा का उदाहरण है कि उसका मुख कमल के समान सुंदर है, मनोज्ञ, मन को अच्छा लगने वाला है। प्रस्तुत उदाहरण में मुख जो है वह उपमेय है, उपमेय के रूप में मुख का प्रयोग किया गया है। उपमान के रूप में कमलम, कमल का प्रयोग किया गया है। साधारण धर्म के रूप में कौन सी तुलना की गई है, कौन सी सादृश्यता की बात की गई, तो मनोज्ञता, सुंदरता। तो साधारण धर्म के रूप में जो शब्द का प्रयोग किया गया वह है मनोज्ञम, और उपमावाचक शब्द क्या है, इव। तो प्रस्तुत उदाहरण में पूर्णोपमा के चारों जो अंग हैं, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म एवं वाचक शब्द, इन चारों शब्दों का प्रयोग किया गया है, चारों अंगों का प्रयोग किया गया है, इसलिए यह पूर्णोपमा अलंकार हुआ। पुनः इस पूर्णोपमा अलंकार के दो भेद होते हैं, श्रौती और आर्थी, श्रौती पूर्णोपमा और आर्थी पूर्णोपमा। अब उपमा अलंकार के द्वितीय भेद लुप्तोपमा अलंकार पर हम चर्चा करेंगे। उसका लक्षण है लुप्ता सामान्य धर्मादे धर्मात् एकस्य यदि वा द्वयोः त्रयाणाम वानुपादाने श्रौत्यार्थी सापि पूर्ववत्। अर्थात उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, वाचक शब्द, इन चारों अंगों में से एक, दो अथवा तीन का साक्षात कथन न होने पर लुप्तोपमा नामक अलंकार होता है। सामान्य रूप से आप इसको समझिए कि पूर्णोपमा अलंकार में चारों अंगों का होना आवश्यक होता है, किंतु लुप्तोपमा अलंकार में इन उपमान, उपमेय, साधारण धर्म एवं वाचक शब्द, इन चारों में से अगर किसी एक का भी लोप हो जाए तो वह लुप्तोपमा अलंकार कहलाता है।
इसका उदाहरण है मुख चंद्र इव। इसके जो उदाहरण को अगर आप समझेंगे, देखेंगे तो इसमें उपमेय का प्रयोग है। मुख जो है वह उपमेय है, चंद्र जो है, चंद्रमा जो है वह उपमान है और उपमावाचक शब्द जो है इव का प्रयोग किया गया है। यहाँ पे साधारण धर्म का प्रयोग नहीं है, इसलिए यह लुप्तोपमा अलंकार हुआ। इस लुप्तोपमा अलंकार के भी दो भेद प्राप्त होते हैं, श्रौती लुप्तोपमा और आर्थी लुप्तोपमा। ये उपमा अलंकार के यह दोनों भेद हुए, पूर्णोपमा और लुप्तोपमा। आगे हम दूसरे अलंकार, अर्थालंकार, अनन्वय अलंकार का, अनन्वय अलंकार का हम लक्षण देखेंगे। अनन्वय अलंकार का लक्षण है उपमानोपमेयत्वम एकस्यैव त्वनन्वयः। अर्थात अनन्वय वह अलंकार है जिसमें एक ही वस्तु उपमान और उपमेय दोनों ही रूपों में कल्पित हो जाया करती है। इसका मतलब है कि अनन्वय अलंकार में एक ही वस्तु का उपमान और उपमेय के रूप में प्रयोग होता है, उसके लिए किसी दूसरे वस्तु के उपमान की आवश्यकता नहीं होती है। एक ही वस्तु स्वयं के लिए उपमेय होता है और स्वयं के लिए ही उपमान हो जाता है। तो जिसमें एक ही वस्तु उपमान और उपमेय दोनों ही रूपों में कल्पित हो जाया करती है, अर्थात जिसमें उपमेय अपने अतिरिक्त किसी अन्य उपमान से किसी प्रकार का सादृश्य नहीं रखता, अर्थात किसी अन्य उपमान से जिसका कोई तात्पर्य नहीं होता है, वहाँ अनन्वय अलंकार होता है। इसके उदाहरण को देखते हैं कि राजीवमिव राजीवम जलम जलमिवाजनि चंद्रश्चंद्र इवातंद्रः शरत सुम योद्यमे। प्रस्तुत श्लोक में शरद ऋतु के प्रारंभ का वर्णन किया गया है कि शरद ऋतु का प्रारंभ क्या हुआ कि कमल कमल के समान, जल जल के समान, जलम जलमिवाजनि, जल जल के समान और चंद्रश्चंद्र और चंद्रमा चंद्रमा के समान निर्मल लगने लगा। जब शरद ऋतु का प्रारंभ होता है तो वातावरण शुद्ध होता है उस समय। तो यहाँ प्रस्तुत श्लोक में जो उपमान का प्रयोग किया गया है वह उसी उपमेय को ही उपमान के भी रूप में प्रयोग किया गया है। जैसे राजीवमिव राजीवम, यहाँ कमल कमल के समान ही स्वच्छ लग रहा है, सुंदर लग रहा है। कमल की तुलना किसी और से नहीं की गई, कमल की तुलना कमल से ही की गई।
जल जल के समान ही निर्मल लगने लगा है और चंद्रमा चंद्रश्चंद्र इव, और चंद्रमा चंद्रमा के समान निर्मल लगने लगा है। अर्थात यहाँ एक ही शब्द कमल, जल और चंद्रमा का अपने ही स्वयं को उपमान के रूप में भी प्रयोग इसमें किया गया है, किसी अन्य उपमान को उन्होंने नहीं लिया है। अपनी तुलना, अपनी सादृश्यता, अपनी समानता वह किसी अन्य से नहीं किए हैं, इसलिए यह अनन्वय अलंकार हुआ। आगे हम रूपक अलंकार के विषय में अब चर्चा करेंगे। रूपक अलंकार का लक्षण है रूपकम रूपितारोपे विषये निरपह्नवे, अर्थात जहां उपमेय पर उपमान के साथ अभेद आरोप हो, अर्थात निषेध रहित आरोप हो, वहां रूपक अलंकार होता है। अभेद रूप आरोप से तात्पर्य है कि उसमें भेद तो होता है, अंतर तो होता है, लेकिन आरोप ऐसा किया जाता है कि वह अभेद प्रतीत होता है, लगता है कि इन दोनों में कोई भेद ही न हो। तो उपमेय और उपमान, उपमेय कोई यथार्थ वस्तु है और उससे जो श्रेष्ठ वस्तु है वह है उपमान। उपमेय की अपेक्षा उपमान श्रेष्ठ होता है। तो कह रहे हैं जहां उपमेय पर उपमान के साथ अभेद आरोप हो, भेद से रहित आरोप हो, निषेध रहित आरोप हो, वहां रूपक अलंकार होता है। रूपक का अर्थ होता है रूप का आरोप करना, किसी के रूप को आरोपित कर लेना। जैसे कोई अभिनेता है, कोई रंगमंच का नायक है, नट है, वह किसी के रूप का, राम लक्ष्मण आदि किसी पात्र के रूप का आरोप करता है, अर्थात उनके रूप को धारण करता है, जबकि वास्तव में दोनों में भेद है, किंतु उनके स्वरूप को धारण कर लेने से वह अभेद आरोप हो जाता है। तो यहाँ रूपक का अर्थ है रूप का आरोप, अर्थात उपमान उपमेय को अपना रूप दे करके उसके साथ अभेद संबंध स्थापित कर लेता है। इसका उदाहरण है मुखचंद्र। मुखचंद्र अर्थात उसका मुख मानो चंद्रमा है। यहाँ मुख को हटा करके उसको क्या बना दिया गया? चंद्रमा। मतलब मुख और चंद्रमा में कोई भेद ही नहीं रह गया, अभेद आरोप की प्रतीति हो रहा है कि उसका मुख चंद्रमा है। चंद्रमा के समान जब बोलेंगे तो वहाँ उपमा हो जाएगा। यहाँ हम कह रहे हैं उसका मुख चंद्रमा है, अर्थात मुख में और चंद्रमा में कोई भेद ही नहीं है, लेकिन वास्तव में भेद है। यहाँ चंद्रमा की जो सुंदरता है वह मुख को निगरण कर ले रहा है, मुख के ऊपर आरोप कर दे रहा है कि उसका मुख ही चंद्रमा है।
इतनी सुंदरता उसके मुख की है कि वह चंद्रमा ही है। तो यहाँ मुख चंद्र में मुख पर चंद्र का आभेद, अभेद आरोप होने के कारण यहाँ रूपक अलंकार होता है। अगला अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार का लक्षण है भवेत संभावनोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य परात्मना। इस पर चर्चा करने के पहले कुछ अलंकार ऐसे होते हैं जो सादृश्य मूलक अलंकार होते हैं, उनके भेद को समझना आवश्यक है। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अनन्वय, ये जो अलंकार है ये सादृश्य मूलक अलंकार है। उपमा अलंकार का जो प्राण होता है, जो मूलभूत तत्व होता है, प्राणभूत तत्व होता है, जो मूल उसका आत्म तत्व है वो है सादृश्यता। उपमा में सादृश्यता बतलाई जाती है। अनन्वय अलंकार में एक ही वाक्य में एक ही वाक्य में उपमेय और उपमान दोनों होते हैं। उसमें उपमेय के साथ ही उपमान की कल्पना की जाती है, अलग से उसकी कल्पना नहीं होती है। रूपक अलंकार में उपमा, उपमेय में उपमान का अभेद आरोप होता है और उत्प्रेक्षा अलंकार में उपमेय में उपमान की उत्कट कोटि संभावना जो होती है, सादृश्यता की जो संभावना है वह दिखलाई जाती है। तो उपमा में सादृश्यता होती है और उत्प्रेक्षा अलंकार में संभावना होती है। इसलिए लक्षण में प्रयोग है भवेत संभावनोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य परात्मना, अर्थात उपमेय में उपमान की संभावना को उत्प्रेक्षा अलंकार कहते हैं। अर्थात उत्प्रेक्षा अलंकार में उनके सादृश्य की संभावना की, की जाती है। उपमेय में उपमान की उत्कटक कोटि संभावना की जाती है। संभावना जो होता है वह निश्चय और संदेह के बीच की स्थिति होती है। निश्चय में तो ये निश्चय किया जाता है कि नहीं, यह ही राम है, यह ही सोहन है, यही मोहन है, निश्चय होता है। संदेह का जो लक्षण है कि यह राम है या श्याम है, या अंधेरे में किसी रस्सी को देख करके यह संदेह होता है कि यह सर्प है कि रस्सी है, किंतु संभावना जो होती है वह इन दोनों के बीच की स्थिति होती है। इसमें न तो निश्चय ही होता है, न तो इसमें संदेह ही होता है, अर्थात इसमें संभावना की जाती है कि ये यह हो सकता है। इसका उदाहरण है, ज्ञाने मौनम क्षमा शक्तौ त्यागे श्लाघा विपर्ययः गुणा गुणा निबंधत्वात् तस्य सप्रसवा इव। प्रस्तुत श्लोक में जो ज्ञान है, जिसके पास ज्ञान होता है वो मौन नहीं होता है, लेकिन यहाँ विरोधी गुण है। ज्ञान होने के बाद भी व्यक्ति मौन रहता है। प्रस्तुत श्लोक रघुवंशी राजाओं के विषय में वर्णन किया गया, रघुवंश महाकाव्यम से लिया गया है कि रघुवंशी राजा ज्ञान होने पे मौन धारण करते हैं, शक्ति होने पर भी, शक्ति होने पर वो लोगों को क्षमा करते हैं। जो बलवान होता है वो किसी को क्षमा नहीं करता है, समाज में हम देखते हैं, लेकिन रघुवंशी राजा शक्ति होने के बाद भी लोगों को क्षमा करते हैं। त्यागे श्लाघा विपर्यय, और धन संपत्ति आदि होने पर भी वह उसका क्या करते हैं, त्याग करते हैं। तो गुणा गुणा निबंधत्वात् तस्य सप्तस्वा इव, ये जो गुण है वह आपस में इस प्रकार से रह रहे हैं मानो वह सहोदर हो, सप्तस्वा इव। तो यहाँ पर गुणों की जो सहकारिता है, जो सहचारिता है, ज्ञान, क्षमा, ज्ञान, शक्ति और श्लाघा, जो आत्मसम्मान है, जो आत्मसम्मान की जो बात होती है, शौर्य की जो बात होती है, यह जो गुण होने के बाद भी वह गुण उनके अंदर कैसे रह रहे हैं, प्रसव रूपी गुण की संभावना की गई है। यहाँ गुणों की संभावना किससे की गई है, सप्रसवा इव। सप्रसव कहते हैं कि जब किसी एक ही माँ के गर्भ से जो उत्पन्न होते हैं वो सप्रसवा कहा जाता है, प्रसव। यहाँ ये सारे गुण एक ही राजा के अंदर से निकल रहे हैं, इसलिए यहाँ राजा के साथ इन गुणों की संभावना की गई है। तो गुणों की सहचारिता में सप्रसव रूपी गुण की संभावना की गई है। और यह संभावना कैसा है, उत्कटक कोटि संभावना है। यह उदाहरण उत्प्रेक्षा अलंकार का हुआ। अगला अलंकार है अपह्नुति अलंकार। अपह्नुति का लक्षण है प्रकृतम प्रतिषिध्यान्यत स्थापनम स्याद अपह्नुति, अर्थात जहां उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप या स्थापना की जाती है वहां अपह्नुति अलंकार होता है। अर्थात जहां उपमेय वास्तविक का निषेध करके उससे जो गुणों में श्रेष्ठ उपमान है, उपमान का आरोप कर दिया जाए या स्थापना कर दिया जाए, वह अपह्नुति अलंकार होता है। अब यह जो इसमें शब्द दिया है प्रतिषिध्यान, प्रतिषेध, जो निषेध है, किसका निषेध किया जाए? यह निषेध जो उपमेय का निषेध किया जा रहा है, यह निषेध दो प्रकार का होता है। पहला है उपमेय प्रतिषेध पूर्वक आरोप और दूसरा है उपमान स्थापना पूर्वक आरोप। अर्थात जहां उपमेय का निषेध कर दिया जाए वो आरोप भी अपह्नुति होगा, और जहां उपमान की स्थापना की जाए वह आरोप भी अपह्नुति अलंकार होता है। उदाहरण देखते हैं। इसका उदाहरण है, नेदम नभो मंडल मंबुराशिर्नेताश्च तारा नवफेन भंगाः नायम शशि कुंडलितः फणीन्द्रो नासौ कलंकः शयितो मुरारी। प्रस्तुत श्लोक में नेदम नभो मंडल, नभ मंडल जो है, यहाँ नभो मंडल का जो है अर्थात आकाश मंडल, आकाश मंडल की तुलना किससे की गई है? नेदम नभो मंडल अंबुरा सिरनेताश्च तारा नवफेन भंगा। यहाँ नभोमंडल की और तारा नौ फेन भंगा, जो तारे हैं आकाश में, जो तारे हैं, तारों की तुलना किससे की गई है? फेन भंगा, झाग जो होता है उससे की गई है। नायम शशि कुंडलितः फणीन्द्रो, और चंद्रमा की तुलना भी सर्प से की गई है। नासौ कलंकः सहितो मुरारी। तो इसमें जो जिन उपमेय आदि शब्दों का निषेध किया गया है और उनके स्थान पे जिनकी स्थापना की गई है, यही इस अपह्नुति का मूल है, प्राण तत्व है। तो यहाँ नभोमंडल आदि उपमेय का, नभोमंडल, ताराओं का, शशि कुंडलियों का और कलंक का शब्दतः निषेध करके नभोमंडल की तुलना किससे की गई है? क्षीर सागर से की गई है। क्षीर सागर आदि उपमान की स्थापना की गई है। यह जो उदाहरण है, इसमें नभोमंडल आकाश मंडल की तुलना क्षीर सागर से, ताराओं की तुलना नौ फेन भंगा, उस क्षीर सागर में उत्पन्न जो फेन है उससे झाग से की गई है। नायम शशि कुंडलितः फणीन्द्रो, और शशि चंद्रमा की जो तुलना वो कुंडलिनी से की गई है। नासौ कलंक सहितो मुरारी, यह कलंक की तुलना मुरारी कृष्ण से की गई है। प्रस्तुत श्लोक में नभोमंडल आदि उपमेय का शब्दतः निषेध कर क्षीर सागर आदि उपमान की स्थापना की गई है। यह उदाहरण के माध्यम से बतलाया गया है कि अपह्नुति अलंकार में उपमेय का निषेध करके उपमान की स्थापना की जाती है। धन्यवाद।